सोनू एक प्रश्न पूछूंगा, बिल्कुल आसान है, ठीक है? अगर बच्चे भी जवाब दे देंगे तब भी आप जीत जाओगे, और आप देश को तो भी आप जीत जाओगे। मतलब बच्चे भी आपके साथ हैं, जवाब दे सकते हैं, ठीक है भाई?
ठीक है।
छोटे लाल, ये देखो, एक ऐसे फल का नाम बताओ जिसके नाम के पीछे के तीन अक्षर काट दिए जाएं तो वह एक सब्जी बन जाता है।
एक ऐसे फल का नाम बताएं जिसके नाम के पीछे तीन अक्षर काट दिए जाए तो सब्जी का नाम बन जाता है।
जी हाँ,
हम्म,
बताओ भाई। छोटे लाल, एक ऐसे फल का नाम बताओ जिसके नाम के पीछे के तीन अक्षर काट दिए जाएं तो वह एक सब्जी बन जाता है।
तरबूज, बूझ काटांगे। तरबूज भी कोने पाछे का बूझ काटांगे तो तार बन गया ना।
बताओ भाई,
हम्म,
पीछे के तीन अक्षर काटने से वह फल सब्जी बन जाता है।
वह फल
दोस्तों आप बताओ कमेंट करके।
इमली काटा हम्म, इमली भी को ना होता पाछे की इमली काटा हाँ तो
भाई दो सौ रुपये दे दूंगा अगर मेरे इस सवाल का जवाब दे दोगे तो।
हम्म,
देख लो भाई, दो सौ रुपये दे दूंगा।
नहीं आया।
संतरा तरा काटा तो संत
तीन वर्ड काटने हैं उसके पीछे के, जो फिर आगे के बच गए तो वह एक सब्जी बन जाएगा वो फल।
ऑप्शन दो और थोड़ा।
ऑप्शन, अधिकतर घरों में सबसे ज्यादा वही सब्जी बनती है। उस फल के हम तीन शब्द काट देंगे पीछे के, और जो आगे के शब्द रह गए ना, तो अधिकतर घरों में ज्यादातर उसकी सब्जी बनती ही बनती है।
पापा पापा पर वो ज्यादा खट्टा होता है ना।
हाँ जी भाई, खट्टे मीठे का तो मुझे पता नहीं, लेकिन एक फल है बेटे। हाँ चल इतनी भी बता दूं, वो जो फल है ना वो खट्टा मीठा होता है।
हम्म, छोटे ना पता चल गया।
भाई छोटे ने हाथ उठाए हैं क्योंकि दो सौ रुपये का सवाल कर दिया मैंने, इसलिए दिमाग चलने लग गया बच्चों का। हाँ बताओ,
आलू बनता है।
क्या बनता है?
आलू बनता है।
आलू क्या बनता है? आलू क्या? आलू में तो दो शब्द हो गए
आ
फल फल बताना बेटा फल।
बेटे। एक फल का नाम बताना है जिसके पीछे के तीन शब्द काट दिए जाएं तो वह एक सब्जी बन जाती है।
हम्म,
खट्टा मीठा होता है।
हाँ, फल खट्टा मीठा होता है और सब्जी वह बनेगी जो हर घर में बनती है, अधिकतर बनती है वो सब्जी।
छोटे के कारण मेरे को पता चल गया।
रुक जा पहले छोटे से। हाँ छोटे छोटे आप ठीक चल रहे थे यार। दोस्तों आप लोग बताओ कमेंट कर गए भाई, एक ऐसा फल जिसके नाम के पीछे के तीन अक्षर काट दिए जाएं तो वह एक सब्जी बन जाती है।
ना बेरा पा।
नहीं पता आपने? छोटे आपको?
और भाई छोटे की मम्मी जो है मुस्कुराओ है।
मेरे को पता चल गया।
बताओ।
आलू बुखारा।
अरे भाई साहब क्या बात है, वेरी गुड भाई, वेरी गुड।
वही बताऊं क्यों कर समझ में आई, छोटे ने जब आलू बताई है ना, जब लाया दिमाग भाई के उसका है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। देखो छोटे, आप ठीक चल रहे थे बेटे, लेकिन आप फल का नाम नहीं बता पाए, सब्जी का नाम तो आपने बता दिया।
हाँ।
आलू बुखारा एक ऐसा फल हो है जिसके पीछे के तीन अक्षर काट दिए जाएं। बुखारा को काट दो, आगे क्या बचा?
आलू।
आलू।
क्या बचा आगे?
आलू
तो फिर बताया क्यों नहीं? तो आलू बुखारा वो फल है जिसके नाम के पीछे के तीन अक्षर काट दिए जाएं।
सर काट दिए जाए तो आलू की सब्जी बन।
क्या मांग रहा है भाई?
पैसा।
अरे उत्तर तो ठीक नहीं दिया आपने।
थोड़ा बहुत तो ठीक था।
चलो भाई, आधा छोटे ने कराया, आधा छोटे की मम्मी ने।
ठीक।
तो सोनू तीन सौ मेरे को दे दियो, सौ रुपये आप रखियो, सौ बच्चे ने दे दियो।
नहीं मिला करते, पाँच सौ का मिल गया।
चलो ठीक है। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की वीडियो, कमेंट करके जरूर बताना और शेयर कर दिया करो दोस्तों। आपसे निवेदन है। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।
लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना।
लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना।
राम राम दोस्तों।
राम राम दोस्तों।